क्या होगा अगर आपको सर्वाइब करना पड़े 100 days in magical nether लास्ट फीडियो मैंने सर्वाइब किया था 100 days in magical land और वहाँ से तो मैं बाहर निकल गया था पर इस बारी मैं फ़स चुका हूँ इस खतनाग जगह में जो की है magical nether जहाँ पे काफी सारे नए और खूबसूरत बायोम और यहाँ पे काफी सारे नए मॉबस जैसे की यह उड़ने आला सुवर और भी बहुत सारे और यहाँ पे बह। ज़्यादा खतरनाक वाले bosses जो कि हमें किसी वक्त मार सकते हैं क्यूंकि मैं हाटकोर में खेर रहा हूँ तो मैं बस बहार निकलने का सिर्फ एक ही मौका है तो इस वीडियो के लिए मेरे कुछ गोल से, उसमें से पहला है कि मुझे ढूड़ना एक नेदर सिटी, जहाँ पर मैं इस सब मॉब और बॉसेस से बचपाओ, और दूसरे की मुझे बनाना है बहुत यादा खतरनाक और ताकतवर आर्मर्स और वेपन्स, और साथ में काफी सा तो इस वीडियो को लाइक करो, और यूटूब ने मुझे ग्राब भीजा था, जिसके साब से मुझे बहुत कम लोग सब्सक्राइब करते हैं, जो लोग मेरा वीडियो देखते हैं, और हम लोग 80,000 सब्सक्राइबर के भी बहुत क्लोज हैं, तो नीचे जो रेड कलर का से, जो की अब तूट चुगा है, और तब ही मेरे ओपर हमला होता है, एक उड़ते होए मैगमा क्यूब का, जो की मुझे बहुत यादा बेकार वाले डैमेज दे रहा था, तो जल्दी से उसे निप्टा देता हूँ, और यहाँ भी मुझे दिख रहे थे कुछ अजीब से जैसी कि यहाँ पे था एक ग्लो स्टोन का पेड जिसको तोड़ने में मुझे कुछ अजीब से चीज मिलती है, जो मेरे क्या काम आएगी मुझे भी नहीं पता, एक और ब्लॉक को तोड़ता हो, उसमें से मुझे मुझे मैगमा क्रीम मिलता है, तो थोड़ा सा आगे बढ़ जाता हूँ, और मेरी आखों के सामने था नेदर सिटी, जो की दिखने में बहुत ज्यादा खूप सुरूत थी, और आजू बाजू था पूरा लावा, तो यह जितना दिखने में खूप सुरूत था, उतना ही ज्यादा खतानाग भी था, तो मैं नीचे के साइड खूदते होते हैं, मैं गिड़ जाता हूँ एक घर के उपर, तो मैं यहां से नीचे नहीं खूदना चाता था, क्योंकि मेरी हल्थ बहुत कम थी, तो मैं आगाले घर में जाने कोशिश करता हूँ, तो मैं रुकता नहीं हूँ बिल्कूल भी, और जल्दी से खाना स्टार्ट करता हू तो मेरी हल्थ एक दम आराम आराम से बढ़ ड़ी थी, तो मैं जल्दी से गोल्डन अपल खा लेता हूँ, तो जल्दी से फ़र्नेस को मैं तोड़ता हूँ और यहां से मैं जाता हूँ नीचा ले फ्लोर में, उस घर से बाहर निकलता हूँ एक नए घर में पहुचता हूँ जहां पर मैं पहुचता हूँ उसके फर्स फ्लोर में, और यहां पर भी उड़ने आला मैंगमा क्यूब आके परिशान करता हूँ तो उसे खतम कर देता हूँ पहले, गेम खेलते खेलते थक जाओगे लेकिन विंजो पर गेम खतम नहीं होँगे, क्योंकि यहां है क्रिकेट लुडो, फ्री सेल, स्नेक रज जैसे 70 से भी ज्यादा एकसेटिंग गेम जैसी स्किल वैसी गेम तो खेलो और जीतो लाखो के कैश रिवार्ट्स और डारेट विडरॉल करो पे टीम, यूपिया या बैंक में और स्रिफ गेमिंग नहीं शॉपिंग भी करो विंजो स्टोर बना कर जीतो बाइक और स्मार्टफोन, विंजो पर इतना कुछ है और क्या बता हूँ, तो विंजो डाउनलोड करो और खुद एक्स्पिरियंस करो, सो दो लिंक इस इन डिस्क्रिप्शन, और वहीं भी मुझे ड्रॉर में मिलता है एक एकदम खतनाक वाला पीकेक्स, जिस और उड़ता हूँ, जिसे मैं मारता हूँ, तो यह मुझे दे रहा था ग्लो स्टोन डस्ट, एक दर्वादा खुलने मुझे दिखता है यहां पर एक एक एंचांटिंग रूम, और उपर के साइड जाता हूँ, तो यहां पर मुझे चमकने वाली चीज मिलती है, जो की था एक लेंटन, तो इसे मैं अपने लेट वाले हैंड में पहन लेता हूँ, कुछ और ऐसे चमकीले वाले मॉप्स को मारता हूँ, और मुझे लगता है कि शायद इन से हो जाएगा, पर इसके लिए मुझे चीज था ग्लो स्टोन, लेकिन तब ही मैं देखता हूँ कि मेरे उप यहाँ ने से मेरे भाले हैंगाँ लगता हैं यहाँ तो मीरे उपर वाले विर स्केलिटन, यहाँ पर मेरे हमला कर देखता है, तो इस मैं निकलता हुँ, एक बाले मॉप्स को स्टोन, जाता हूँ, उसके बाद भी मुझे दिखते हूँ एक बहुत बड़ी लाइपर को reunion के नहीं देखा कभी रियल लाइफ में भी तो यहां से मैं आगे बढ़ता हूँ जल्दी से मैं बना ले तो अपने लिए ग्रोस टोन और इसके बाद मैं जल्दी से जाता हूँ स्टैच्यू के पास और अपना रिस्पॉंड पॉइंट सेट कर लेता हूँ और अगर तुम्हारे तो इस चेस्ट को खोलता हूँ यहां पर गोल्दन अपल मिलता है और यहां पर मुझे एक टाइप के इंगट मिलता हूँ चेस्ट प्लेट ही मिलती है और ब्लैक एपल मिलता है और काफी सारे बोंस भी थे तो इस सबको रख लेता हूँ तो जल्दी से मैं पहल लेता हूँ चेस प्लेट और इसके बाद जो मुझे मिले थे हैं यहां पर काफी सारे इंगट उसे मैं तून्स बनाने कोशिश करता हूं पर वो चीज होती नहीं है तो अभी थक हार के मैं अपने लिए नॉर्मल वाली वुड़न की सौड बनाता हूं और तुम लोग सोचे रहों कि मैं क् हो चुगा था फॉर्ट्रेस में पहुच्छते हैं सबसे मुझे यहां पर दिखता है एक ब्लेज तो उसे मैं मारता हूं पहले और यह मेरे उपर हमला कर देता है और जिसके यह से मेरी हेल्थ बहुत ज्यादा कम हो जाती तो मुझे गोल्डन एपल खाना पड़ता है आगे तोड़ के देखता हूँ जो की था बोन ब्लॉक तो यहां पर इसकी बिल्कुल भी कम ही नहीं थी तो थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ और यहां पर मुझे दिखता है एक मश्रूम या जैली पता नहीं क्या था उसके बाद मुझे दिखता है एक छोटा सा ग्रेवल का बा बाद जब मैं बहार निकलता हूँ तो मुझे दिखता है एक अजीब से टाइप का वोड तो मैं जल्ली से उसे तोड़ लेता हूँ और फिर बाद में मुझे पता चलता है कि यह यह वोड है जिसकी मदद से मैं अपने लिए टूल्स बना सकता था और यहां पर देखो यार मुझे नहीं पता हो लोग होस्टाइल है कि अच्छे तो अब मैं तो उनके पास बिल्कुल नहीं जाना था तो मैं वापीस से आ जाता हूँ अपने घर पे यहां पर रखता हूँ क्राफ्टिंग टेबल और इसको मैं कनवर्ट करता हूँ रीड में तो इसी रीड की मदद स से मैं अपने लिए तो डूस बनाने वाला था तो इसली पूरे टूस बना ले तो जिसे कि एक्स और पीकेक्स मैं पास बिखे को मैं उछ झाइब कर देता हूँ को लगार 45 और इन 54 उंगट से मौश बना तो बीर आरमर और तुम लोग सोच रहो हैं कि 28 इंगट से होता है प भी बना लेता हूँ और आप हमारे पास पूरा Арमर बने के रेडी था तो आप अरो थी छोटा भाई दो मैं अब इसको बोल सकते की यह थे लैप के लिए नगेट तो जितना हो सकता था हुआ उसके बाद यहां पर बस काफी सारे होत चुगे और यहां पर मैं तोड़ लेता हूँ काफी सारे को क्योंकि मुझे चाहिए थी बहुत सारी एकस्पी बाग की तो और कोई काम नहीं था हमें काफी दिनों की माइनिंग के बाद मैं वापस आता हूँ अपने घर में अब मैं बस काफी सारी एकस्पी भी हो चुकी थी और उसके कर देता हूँ और यहां पर मैं पास पूरे टूल्स हो चुगे थे और तुम लोग सोते होंगे कि अभी में पास इत्ती एकस्पी कैसे क्योंकि बीच मैंने थोड़ी बहुत और एकस्पी ले लिया था और काफी सारे को माइन करके और कुछ मॉप्स को मारके तो मैं थोड़ यहां पर अपनी लेक शील्ड जो की बहुत ज्यादे इंपोर्टेन तो अब बढ़ता हूँ आप इस से एकस्प्लोरिंग के और गुच जाता हूँ मैं एक बैस्टन के अंदर और यहां पर जल्दी से इन एरिया को बन कर देता हूँ और यहां पर मुझे मिलता है काफी सार कुक्ट पोक्चॉप और एक मुझे फॉर्चुन वाली शौवल मिल जाती है और दूसरे चेस्ट में मुझे काफी सारे और एरोज मिल जाते है तो यहां पर था एक पिगलिंग ब्रूट और इसको मैंने पहले पैक कर दिया था वरना यह मुझे मार देता है ऐसी दो तीन ही तो यह जो रहते हैं मैंगमा क्यों बहुत जारा दिमाग खराब करते हैं इनकी वर्चेसे मेरे बहुत सारे गोल्डन एपल वेस्ट हूँ तो ऐसे करते हो काफी सारे और चेस्ट में लूटता हूँ और यहां बे मुझे मुझे आईरन के ब्लॉक मतलम और ऐसे करते हूँ बोन ब्लॉक क्यों तो वह भी दूर्म पता चल जाएगा तो जल्दी से मैं घर पहुचते हूँ और घर पहुचते मैं अपने लिए बनाता हूँ पहला अपना नेदराइट इंगट और इस इंगट को मैं यूज करना आ था पर उससे पहले मुझे पर चलता है कि एक ब्लॉ चीज को अगर हम डाइमंड पैना देते तो वह बहुत खतनाक हो जाती है तो वैसी मैं अपने टूल्स को भी लगा देता हूँ डाइमंड तो मुझे तो यह और भी ज्यादा अच्छे लग रहे तुम्हें कैसे लग रहे तू मुझे कॉमेंट हो जाके बताओ और यहां पर मुझे वापिस से यह काफी सारे जो मैगमा क्यूब थे ही लोग परेशान करते हैं और बीच में घास्ट भी आ जाती है तो घास्ट को भी पहले निप्टा देता हूँ मैं और यहां पर मुझे दिखता है एक अजीब सा एक तूटा फूटा से कैसल और जो की बनावा था ब लहतने लाग दिन लग गए तो यहां पर मुझे मिल जाते काफी सारे गूल के ब्लॉक तो जल्दी से मैं माइन कर रहा था और माइन करने कि वजयомाते नौ गोल्ड के ब्लॉक मिल चुके थे और यहां पर एक चेस्ट भी था जहां पर मुझे मिल जाता है एक चेस्ट प्लेट जो कि मेरे अभी वाले चेस्ट प्लेट से भी खतानाक था और यह बहुत अजीब सी चीज लगी मुझे कि यहां पर हमको इंशेंट डेबरिस मिल जा जाता था ऐसी खुले में और मतलब बाकिये से नॉर्मल हमें बहुत ज्यादा मैनत करनी पड़ तीस चीज को ढूड़ने के लिए पर यहां पर ऐसे खुले मिल जा रहा था तो आखिरकर मैंने पूरे मॉप्स को मार दिया था इस कैसल के और इसके एकदम टॉप में था मैं जल्दी से वाप시 आता हो अपने घर पे तो सबसे पहले मैं यहां पे काफी सारे 행복 Ashe को तोड़ लेता हूँ और हिएंपे मैं अपने घर में ही एक चोड़ा सा Enchant Ing एरिया बना लेता हु जल्दी से और इसके बात मैं यहां पर Enchant करता हूँ जो में New Chest Plate मिलाता हूँ अब उसको मैं Enchant कर देता हूँ और अब मुझे मील जाता है Protection 3 और क्योंकि मैं पास XP अच्छी खासी थी तो मैं जल्दी से अपने इंशेंट एबरिस को स्मेल्ट कर लेता हूँ और गोल्ड ब्लॉक को मैं कर देता हूँ गोल्ड इंगट में तो जब तक कि इंशेंट एबरिस मेल्ड हो रहे थे तब तक कि मैं आ जातो बाहर और यहां पे अच्छी चीजें देते जैसे की अंडर पर और काफी सारे मुझे देते लोग पोशन और काफी सारे स्पेक्ट्र लेरो तो जल्दी से मैं पोशन यूज कर ले तो क्यूं कि मुझे आगे में बहुत जादा खतना क्वाली आवाज आरी थी जो कि था एक पाइरो पिक का होती है जिसकी मदद से वह हमें कभी भी जला के मार सकते हैं तो मैं इसे दूर से मारता हूँ और यह मुझे देता है काफी सारे नैदर वाट्स और यहां पर एक और आता है तो इसको मैं दूर से मारता हूँ दूर से हमें कुछ भी नहीं कर सकते दूर से एक दमी फालतू च जाते में पास, तो यहाँ पे जो यह थे फेंसे सिनको मैं तोड़ देता हूँ, और इस एरिया को मैं और थोड़ा expand करता हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ पे बनाना था एक खतनाक वाला enchanting room, तो मैं तुमको अलड़ी बता दिया, तो यहाँ पे थोड़ी बहुत और इसको मैं convert कर देता हूँ अपने netherite shield में, और उसके बाद यह जो shield होती है, बहुत यहाँ ताकतवर होती है, तो अब मैं जाने वाला था एक और new boss को मानने के लिए, तो उसकी location तक के मैं पहुशता हूँ और एकदम से मैं teleport हो जाता हूँ अंदर तक के, और यह था एकदम और मुझे खतनाक वाली sword मिल जाती है, और काफी सारी golden apple, तो यह खुद को duplicate भी कर देता है, मतलब एक से आदा, और मैं से माननी कोशिश करता हूँ पर यह मुझे फिक दाता लावा में, और देखो इसलिए मैं पोशन पिया था, तो मैं से आखिर का ट्रैप कर लेता हूँ, और मारता हो, तो मुझे मिल जाता है, totem of undying, तो इसको मैं अपने left hand में पकड़ लेता हूँ, और मुझे इस जगह की सबसे अच्छी चीज यह लगी कि हमें, इसके लिए हमें इती मैनत नहीं करनी पड़ती है, मैं जल्दी से आ जा जा तो अपने घर पे वापिस, और जित जल्दी से और जैसे मैं घर पे वापिस आता हूँ, मैं देखता हूँ कि मेरे एरिया में मुझे दिख रहा एक विदर, जो कि मेरे पूरे इस एरिया को खराब कर रहा था, तो जिती भी चीज़े काम के थी, जल्दी से मैं उन सब को collect कर लेता हूँ, और मैं चड़ जाता अपने घर की छत में, और यहां पे मैं देखता हूँ कि विदर हैगा, तो मुझे दिखता निये पहले, तो मैं जल्दी से यहां से भागने ही कोशिश करता हूँ, कि तब ही मेरे ओपर यह पीछे से आके हमला कर देता है, और यह बहुत ज्यादा ही बेकार वाले डैमेज द और यह मेरे घर के अंदर भी खुश जाता है, और देखो यारी, इसने पूरा का पूरा जो था मेरा विलेज इसको पूरा खराब कर दिया था, तो मुझे सेरिया को छोड़ के जाना पड़ रहा था, लेकिन मैं अपना बदला लेने के लिए बाद में जरूरा हूँ आपिस तो जल्दी से मैं खुदता हूँ, और यहाँ पर जो थे नॉर्मल वाले पिगलिंग्स तो हमें कुछ नी करेंगे, पर जब मैं ऊपर जाता हूँ, तो ऊपर जाते हूँ, यहाँ पर मुझे एकदम से दिख जाता है, एक पिगलिंग भूट, और यह लगबाग मुझे मारी सब को मैं रख लेता हूँ, और यह सब लूट लेकर मैं भाग जाता हूँ यहाँ से जल्दी से, और यहाँ पर मुझे दिखता है एक अजीफ सा स्ट्रक्चर, मतलब इसको हम रूइन बोल सकते हैं, और तब मुझे पदा चलता है कि यहाँ पर है एक एंडर गोलम, और यह ज्यादा ताकतवर होता है कि मैं ऐसे एरोस से तो बिल्कुल भी नहीं मार सकता है, और इसके हाथों में तो कुछ ज्यादे ही दम था, यह मुझे एक फाइट मारता है, और मेरी दो तीन हेल्थ ऐसी कम हो जाती है, और इसके पास कुछ तो एकदम जादू ही ताकत थी, जिस पावर, तो इसको भी मैं यूस करके देखता हो, तो यह बहुत जादा खतनाक चीज थी, तो इसको हम आगे ज़रूर यूस करेंगे, और भी खतनाक बॉसे को मारने के लिए, तो यहाँ पे एक चेस्ट होता है, जिसमें मुझे मिल जाता है, चेस्प्रेट, और थोड़े ब पाना स्टार्ट करता हूँ, और काफी सारे ब्लेजेस को मारता हूँ, और लगभग एक पूरा दिन यहाँ पे वेस्ट करने के बाद, और मुझे यहाँ पे चेस्ट भी मिलता है, जिसमें थे काफी सारे आयरन, उसके बाद मुझे दिखता है, एक टेमपल, तो जल्दी से मैं बहुत देर घुमता हूँ, और कुछ भी नहीं मिलता हूँ, तो बस एक बड़े आले सुवर को मैं मार देता हूँ, और आखिर काफी दिन तक कैसे भटकने के बाद, मुझे दिख जाता है, यहाँ पे एक और न्यू सिटी, तो जल्दी से मैं खुदता हूँ नीचे, औ यहाँ पे और जब यहाँ पे नीचे खुदता हूँ, तो यह कुछ जादे एडवांस वाली सीटी थी और पता नहीं यहाँ पे अंदर में क्या था, स्लाइम था या एंडर ड्रेगन का मूँ था, मुझे नहीं पता, और अगर तुम्हें पता है, तो तुम्हें जल्दी से क्या था यह, तो उसको मारता हूँ जल्दी से, और चलता हो यहाँ पे ओपर, तो यह कुछ जादे एकदम सही दिख रहा था, तो जल्दी से मैं यहाँ पे अपना स्टैचू रख देता हूँ, और ग्लो स्टोन की मदद से मैं अपना रिस्पॉन पॉइंट सेट कर लेता तो यहाँ पे एक ड्रोर होता है, जिसके अंदे मुझे खानी की चीज़े मिल जाती है, और एक गोल्दन बूट मिल जाता है, तो जल्दी से मैं अपने लिए एक और बना लेता हूँ नेदराइट इंगट, और इसको मैं कनवर्ट कर देता हूँ, बूट्स में, और इसे मै पहल लेता हूँ, और जल्दी से अपने लिए बना लेता है, वापीस से काफी सारे बुग शेल और इस वीडियो मैं तीसरी बार यह अपने लिए एक एंचंटिंग एरिया बना रहा हूँ, तो मतलब बहुत जयादा मैनत लगी इस वीडियो में, तो इस वीडियो को तुम तो तुम्हें मेरा नियू टाइप कैसा लगा तुम्हें जाके बता सकते और उसके बाद मैं जली से यहां पर ट्रेड करें तो इन पिग लिंग से और तब ही मैं देखता हूं यहां पर जो की पूरी हडडी की थी तो मैं इसको मार के भी कोई मतलब नहीं था क्योंकि हमें कुछ भी चीज नहीं मिरी थी इसको मारने कर तो आखिरकार यह जो भी मुझे चीज़ दे देता है तो अब मुझे से मारना पड़ता है और वीचार इसके बच्चे को भी तो यहां पर क्योंकि अब ही मैं था नेधर में और काफी सारे ब्लॉक्स कलेट का लेता हूँ और जली से जाता हूँ मैं अपने नेक्स बॉस को मानने करें जो की बहुत ज्यादा खतनाक था तो मैं उसको दूर से देख पा रहा था और वो बहुत यादा बड़ा था साइज में यानि कि मेरा तो 2-3 गुना बड़ा होगा तो मैं पहले से दूर से मानने कोशिश करता हूँ तो अभी दूर से तो बिल्कुल मजा नहीं आ रहा था तो मैं खूँ जाता हूँ और क्यों और यह देखते हैं मैं दूर भाग जाता हूँ क्यूंकि ऐसा कोई भी देखेगा तो उसकी फंट जाएगी यार और फिर मैं सोच लेता हूँ कि इसे दूर से मानना है तब ही यह मेरो पर ऐसा आग के गोले फिकता है और मैं इसको पास में जाके मानने कोशिश करता हूँ पर उसके चक्कर मेरे गोल्डेन एपल यूज हो जाता है और देखते देखते इस एरिया को पूरा लावा पूल में कनवर्ट कर दिया था पर आखिर कर मैं से आख्रिये कुछ शॉट्स मात और यह मर जाता है और यह डॉप करते एकदम बड़ा सा है रेसी ओर जाता है और यह घर आजाताई और यहां कि शॉट्स मील्ट बोड़ा तो इसको में रख लीता है और और यहां पर दिल्कद में पताहि क्यूंत कीूँ तो घर आ जाता हो जल्दी से और यहाँ पर आते हैं मुझे एक अजीब सी चीज दिखती है तो मुझे एक ऐसा ब्लू कलर का साइंट बोर्ट दिखता है जिसमें लिखता है कि अगर तुमें इस जगह से बहार निकलना है तो तुमें मुझे हराना पड़ेगा और यहीं पर लिखा हुआ था कि फ्लिक अमपायर के सौ के करवा दो जल्दी से सब्सक्राइबर और इसने अपना नाम लिखा था एल्डर गार्डियन और मुझे इसको हराने के लिए जाना पड़ेगा एंड डैमेंशन में तो उसके लिए मुझे चाहिए रहेंगे काफी सारे आय औफ एंडर तो जल्दी से मैं आय औफ एंडर बना लेता हुँ जितने मुझे चाहए थै और इसके बाट जैसे मैं बहार निकलता हूँ तो मैं और इसको मैं एंचांट करना था एक दम खतरनाक तरीके से और में पस कुछ बुक्स भी थी स्ट्रॉंग होल्ड तो यहां पर मैं काफी दिन तक ऐसे घूमते रहता हूं और अब मुझे मालूम चलता है कि जो मेरा न्यू आर्मर है इससे मुझे बिल्कुल भी कोई डैमेज नहीं पहुंचेगा फायर से तो यहां पर मुझे काफी सारे चेस्ट मिलते हैं जिसमें कुछ डैमंड थे तो ऐसे करते हो मुझे एक दो और चेस्ट मिलते हैं जिसमें काफी अच्छी चीज़े थी जैसी कि बुक्स गोल्ड और आयरन तो एक एक करके मैं इन सब को लूटते जाता हूं और काफी दिन तक है मैं घूमते जाता हूं इसके अंदर और आखिर कार मुझे मि अब चुका था अभी अधे और और चीज़ भूल गया था कि अगर मैं अड में आ है तो पहले मुझे एंड के किंग को माना पड़ेगा यानिकी एंडर ड्रैगन को तो पहले मैं इसके पूरे-पूरे क्रिस्टल तोड देता हूं और जैसे पूरे क्रिस्टल तूट जाते उसके बाद फिर मैं इसके ओपर अटैक करना स्टार्ट करता हूँ और मैं तुम्हें बोर नहीं करूँगा तो मैं बस इसको आखरी शॉट मारता हूँ और यहां पर मर चुगा था और क्योंकि हम एंडर टैगन को इत्ती बारी मार चुगे तो उससे दिखाना बहुत ज्यादा बोरिंग पार्ट हो जाता था तो मैं चाहता था वीडियो को लंबा कर सकता था पर नहीं किया मैंने तो जित्ते भी एक्सिमी मिलती ये सबको क्रेक्ट कर लेता हूँ और यहां पे अब हमारा खुल चुगा था न्यू पोटल तो जली से मैं चाहता हूँ अस पोटल के पास और मैं पास कुछ एंडर परल भी थे पर शायद कुछ जादे घुसे में था तो यह बिलकुल भी नहीं माना था और इसने तोड़ दिया था यहां का दर्वाज़ा और बहां निकल गया था पर बहां निकलते मैं इसे खतम कर देता हूँ और अब पूरा उसका कैसल में छान मारता हूँ कि वह कहां पर है और आखिर ज्यादा खतना क्वाली ताकत थी कि मुझे एक पंच मार रहा था और मैं बहुत ज्यादा दूर जाके गिर रहा था तो ऐसे करते हूँ मैं इसकी आदी हेल्थ खतम कर देता हूँ और मैं एक जगह में रुक के इसको बिलकुल नहीं मार सकता था क्योंकि यह पता है कुछ न तो मैं बन चुगा था था थैनोस और अबस मैं स्नाइप करने वालो सब के सब गया हो जाएंगे बस इसी मदाग कर रहा हूँ यह गॉंडलेट का क्या यूज होता है अभी तुमको दिखाता हूँ मैं तो इस गॉंडलेट की मदद से मैं किसी को भी अपने तरफ खीश सकता और एक एंडर डैगन को और उस जगह से मैं सही सलामात बाहर आ चुका और बस अब मुझे इस पॉटल में खूदना और मैं पहुच जाओंगा अपने नॉर्माल वाले वर्ल्ड में तो बस यह इस वीडियो के लिसी भी नहीं और तुम्हें वीडियो अच लगता है तो इस जाओंगक Mich 2020 अभक खे नवी अर को झाले अभा इस वीडियो के लिसी भी नहीं ड़ने ए स्द olduğन में हुच जाओंगव इस जाओंगा कॉप जाओंग जा ऊड़ने मंा आ नहीं जाएंगे दdragon कका और फ्ट नहींगता है जाओंगी।